Question number 12 में देखो क्या बोला गया है बेटा जी। question number 12 में बोला गया है A vector dot A vector is equal to zero है और साथ में दोनों का जो Dot Product है वो जीरो है। अब आपको इन दोनों बातों के पहले मतलब पता होने चाहिए। अगर आप सभी ने बेटा जी लास्ट class अगर अच्छे से देखी थी तो प्लीज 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 मेरी बातों पे ध्यान देना कि A vector dot A vector zero का मतलब क्या होता है, पहले ये बताओ। मैं आपको पेज पे ले आता हूँ और question को लिख लेता हूँ एक जगह पे, ठीक है। क्या कि इस वक्त अगर मैं आप सभी से बात करूं, A vector dot A vector is equal to zero दे रखा है, यही है बात, बोलो हाँ। और question में A vector dot B vector is equal to zero दे रखा है, तो खुद बताओ इन दोनों से क्या सेंस निकला। पहले तो ऐसे समझो कि A vector dot A vector is equal to A vector dot A vector क्या होता है। अगर किसी vector की उसी vector के साथ Dot Product किया जाए तो क्या होता है?
मैग्नीट्यूड ऑफ ए का होल स्क्वायर।
ओके दीदी, thank you. आया समझ? तो क्या मैं इसे मैग्नीट्यूड ऑफ ए का स्क्वायर लिख सकता हूं, यानी मैग्नीट्यूड ऑफ ए जीरो होगा, यस और नो? एक vector दूसरे vector के Dot Product के साथ जीरो कब बनाता है? A vector dot B vector is equal to zero कब होता है?
जब
सर जब परपेंडिकुलर हो।
जब वो परपेंडिकुलर हो।
वेरी वेरी गुड, यानी कि A vector is perpendicular to B vector, यानी theta is equal to 90 degree हो। अब एक चीज बताओ, यानी अब question में बोला गया था कि यार देखो A vector dot B vector question mark क्या जीरो कब कब होगा? जी देखो जी, जब theta is equal to 90 degree हो या magnitude of A is equal to zero हो, क्योंकि ए vector, सभी ध्यान दीजिएगा, A vector dot B vector का एक फॉर्मूला होता था, magnitude of A magnitude of B cos theta. या तो थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो जाए सारा जीरो जाएगा, या magnitude of A is equal to zero जाए सारा जीरो जाएगा। मतलब इन शॉर्ट बी vector खुला vector है, कुछ भी हो सकता है, मतलब कोई भी vector हो सकता है, बी एनी vector हो सकता है, कोई भी vector हो सकता है। <coughs> बी vector कोई भी vector इसलिए हो सकता है क्योंकि बी vector के कुछ भी होने से Dot Product फिर भी जीरो आएगा। क्लियर है? तो इसके अपनी बुक में सभी प्लीज आंसर चेक कीजिए क्या दे रखा है। समझ आ गया सभी को?